सभी पशुपालक भाइयों को खमा गणी, सत श्री अकाल, राम राम, केम छो, आदाब अर्ज है। दोस्तों, जैसे ही गर्मियों का मौसम आता है तो गर्मियों के मौसम के अंदर आपको एक बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है और वह समस्या यह है कि आपका जो पशु है वो फेंटिंग करने लग जाता है, हाँफने लग जाता है और हाँफने के साथ साथ में ही जो उसकी प्रोडक्टिविटी है, जब वो दूध देता था उसके दूध की क्षमता घट जाती है। वह उसके अंदर कारण क्या होता है, दूध की क्षमता इसलिए घट जाती है कि गर्मी के अंदर एक तो टेम्परेचर हाई हो जाता है, दूसरा टेम्परेचर हाई होने के साथ साथ में आपके पशु को ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता होती है, ज़्यादा ग्लूकोज की आवश्यकता होती है, ज़्यादा मिनरल्स की आवश्यकता होती है और ये आप उसकी पूर्ति नहीं कर पाते हैं साधारण तरीके से, साधारण चारे से। जो दाना चारा आप दे रहे हैं उससे उसकी पूर्ति नहीं होती। इसीलिए मैं आपको एक ऐसी चीज़ जो बिल्कुल फ्री के बराबर है, जी हाँ दोस्तों, मात्र आप 20 से 25 पैसे की हर रोज़ के खर्चे पे अपने पशु की वह पूर्ति, वह मिनरल्स की डेफिशिएंसी, वह ग्लूकोज की डेफिशिएंसी पूरी कर सकते हैं मात्र 25 पैसे के अंदर। आप गौर से सुनिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा। मैं आपके लिए बहुत ही उपयोगी और काम में आने वाली जानकारियां आपके साथ में आदान प्रदान करता हूं और आप लोग इसको अपनाते हैं। मुझे बड़ी खुशी मिलती है जब आपके रिव्यू आते हैं और आप बताते हैं कि आपको इन चीज़ों से बहुत फ़ायदा मिला। कोई भी अगर आपकी क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि गर्मी विशेष के कारण आपके जो पशु के दूध की क्षमता कम हो गई थी, उस दूध की क्षमता को वापस से अपने उस पॉइंट पे, पीक पॉइंट पे लेके आना, उस क्षमता के ऊपर लेके आना, साथ में ही अपने पशु को स्वस्थ भी बनाना, क्योंकि जब आपके पशु के अंदर मिनरल्स और ग्लूकोज की कमी आ जाती है, यानी कि खनिज की और शर्करा की कमी आ जाती है, तो उसके कारण आपका पशु जो है वह थका थका सा भी नज़र आने लगता है और उसके जो गर्मी के कारण जो पसीना निकलता है उस पसीने में उसकी पानी की पूर्ति नहीं हो पाती। और इसी तेज़ गर्मी के अंदर आपने बहुत से पशुओं के अंदर एक साइड इफ़ेक्ट और देखा होगा, जहां हमारे पशु को गर्मी के दिनों में अधिक पानी पीना चाहिए, वहीं कई पशु क्या करते हैं, वह इन गर्मियों के दिनों में पानी पीना कम कर देते हैं। तो आज मैं आपको वही चीज़ बताने वाला हूं, सिर्फ आप एक इस 25 पैसे वाले नुस्खे से अपने पशुओं की ये सारी चीज़ें दूर कर पाएंगे। और दोस्तों एक चीज़ और बताऊं, यह जो नुस्खा है ना, किसी कारखाने में नहीं बनता, किसी फैक्ट्री में नहीं बनता जहां की केमिकल का प्रयोग हो। ये प्रकृति ने अपने पास प्राकृतिक तरीके से हमें भेंट स्वरूप दिया है, जिसका उपयोग हमें करना चाहिए और इसका प्रयोग इंसानों में तो होता ही होता है। आज मैं आपको इसका प्रयोग बताने जा रहा हूँ जानवरों में, पशुओं में, कैटल्स में, आपकी गाय और भैंस में आप इसको अपना करके बहुत सी चीज़ों से, आप बहुत सी बीमारियों से, बहुत सी परेशानियों से, अपने पशु बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो जानिए इसका नाम क्या है। इसका नाम है सेंधा नमक। जी हाँ, मैं आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिखा दूंगा सेंधा नमक। इसको लाहौरी नमक के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह सिंध प्रांत के अंदर इसके बड़े-बड़े पहाड़ मिलते हैं। वहाँ यह बड़े-बड़े पहाड़ों के अंदर यह नमक मिलता है। इसके अंदर खनिज पदार्थों की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। मिनरल्स जो होते हैं उनकी बहुत अधिकता में इसके अंदर उपलब्धता होती है, जो कि आपके पशु के अंदर मिनरल्स की डेफिशिएंसी को दूर करेगा। साथ में ही मैं आपको जो इसको देने का तरीका है वह बताता हूँ, उससे आप किस तरीके से अपने पशु का जो दूध जो घट गया था ना, उसको वापस से आप उसी, उसी ग्राफ पे, उसी पीक पॉइंट पे वापस से ला, ला सकेंगे। यह आपके लिए काफ़ी मददगार होगा। तो करना क्या है आपको, आप एक मिट्टी का घड़ा, मिट्टी का जो मटका जिसको बोलते हैं, वो मटका ले लीजिए। रात के टाइम में, शाम के टाइम में आप उस पानी के, उसको, उस घड़े को, मिट्टी के घड़े को पानी से पूरा लबालब भर दीजिए। इसका पाउडर बना लीजिएगा आप इस सेंधे नमक का, और दो चम्मच आपको सेंधे नमक की इस मटके के पानी के अंदर डाल देना है। अब आपको दूसरे दिन, सेकंड डे, जब आप अपने पशु को पानी पिलाएं तो ये घड़े का पानी पिलाइएगा दोस्तों। जब आप घड़े का पानी पिलाते हैं तो घड़े के पानी के अंदर नमक, मिनरल्स मिले होने के कारण उसका टेस्ट भी बदल जाता है, और उस टेस्ट के कारण आपका जो पशु है जिसने पानी पीना कम कर दिया था ना, वह पानी आपका अधिक मात्रा में पीना लग जाएगा। और जब पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएगा तो यह तो नेचुरल सी बात है कि उसका दूध तो बढ़ना ही बढ़ना है। आपके पशु का दूध बढ़ेगा। दूसरा, किस इसका दूध बढ़ने का कारण एक और हो जाएगा, क्योंकि जो ये सेंधा नमक है ना, जो ये लाहौरी नमक है, इसके अंदर जो मैंने अभी बताया था कि इसके अंदर खनिज पदार्थ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, तो वह खनिज पदार्थ भी अपना असर दिखाएंगे और आपके पशु के अंदर जब खनिज पदार्थों की पूर्ति हो जाएगी, ग्लूकोज की पूर्ति पानी के द्वारा हो जाएगी, पानी अधिक से अधिक पिएगा, और जब आपका पशु पानी अधिक पी रहा है, मिनरल्स उसके अंदर जा रहे हैं, तो दूध तो निश्चित बढ़ना है। दूध के साथ साथ में जो उसके अंदर स्फूर्ति है, जो चंचलता है, वह भी बरकरार हो जाएगी। जो आपका पशु बिल्कुल सुस्त रहता था, पेंटिंग करता था, यानी कि हाँफता था, वह हाँफना बंद हो जाएगा। तो एक मात्र आप 20 से 25 पैसे की हर रोज़ का खर्च करके अपने लाखों रुपए के पशु को स्वस्थ बना सकते हैं। आप इसको अपना के देखिएगा। गर्मी के दिनों में विशेष मेरा आपसे आग्रह है, इस नुस्खे को अपनाइए, और अपनाने के बाद में जब आप अपनाएंगे तो जो इसके रिजल्ट जो आपके सामने आए ना, उनको कमेंट बॉक्स के अंदर आप ज़रूर बताइएगा। अगर ये इस तरह की वीडियो आपको अच्छी लगती हैं, जो कि हम पशुपालन से संबंधित ही आपके लिए लेके आते रहते हैं और ऐसे घरेलू नुस्खे बताते हैं जो कि घास फूस से, रसोई के मसालों से, इस तरह की चीज़ों से हम आपको आप, आपके पशुओं का इलाज करना बताते हैं, आपको अच्छी लगती है ना, तो दोस्तों एक ही विनती है मेरी आपसे, अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। इसमें ना तो आपको कोई पैसा लगेगा और ना ही आपके पास से कुछ जा रहा है, लेकिन आपके एक शेयर करने से पता नहीं कितने पशुओं का भला हो जाएगा और कितने पशुपालक भाई जो इन परेशानियों से जूझते रहते हैं वो इन परेशानियों से निजात पा जाएंगे। तो इजाज़त दीजिए Dev Shekhawat को, फिर मिलते हैं आप ही के दिए गए एक नए टॉपिक पे। तब तक राम राम।